नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत है आपका आपके अपने channel basic math and GK with Amit में। हिमाचल प्रदेश जीके की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज का हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है historical resources of Himachal Pradesh. आज हम हिमाचल प्रदेश के ऐतिहासिक स्रोतों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं। इससे पहले हमने तीन क्वेश्चन आंसर लगाए हैं, rivers of Himachal Pradesh, valleys of Himachal Pradesh and passes of Himachal Pradesh. और ये सभी टॉपिक जो हैं डिटेल में पहले कवर किए हैं, उन सभी के लिंक जो है आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो वीडियो को पूरी ध्यान से देखना, इसमें जो है अच्छे लेवल के क्वेश्चन जो हैं लिए गए हैं। तो जिन्होंने भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि फर्दर जो भी नोटिफिकेशन हो आपको मिल सके। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में वंशावलियों की तरफ ध्यान आकर्षित करने वाला पहला विद्वान कौन था? Who was the first scholar to draw attention to the genealogy of Himachal Pradesh? You have four options: William Moorcroft, Captain Harcourt, Cunningham and Hiuen Tsang. इसका जो राइट आंसर है वो option A, William Moorcroft. William Moorcroft जो है 1820-22 के बीच में जो है हिमाचल प्रदेश में आए थे और उन्होंने जो सबसे पहले हिमाचल प्रदेश में वंशावलियों की तरफ ध्यान आकर्षित किया था। कैप्टन हार्टकोर्ट ने जो है कुल्लू की वंशावलियों की तरफ ध्यान आकर्षित किया था और कनिंघम ने जो है सबसे ज़्यादा हिमाचल प्रदेश में वंशावलियों की तरफ ध्यान आकर्षित किया था। सभी इंपॉर्टेंट तथ्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुल्लू के शिलारू अभिलेखों में जानकारी प्राप्त होती है, किसकी जानकारी प्राप्त होती है? आपको ऑप्शन दिए हैं मौर्य काल, मुगल काल, गुप्त काल या फिर सल्तनत काल। ये क्वेश्चन भी पूछा गया क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी, गुप्त काल। कुल्लू के शिलारू अभिलेखों में जो है गुप्त काल की जानकारी जो हमें मिलती है। गुप्त काल का पीरियड, टाइम पीरियड कौन सा कौन सा था, अगर आपको पता है तो कमेंट करके जरूर बताएं। और साथ में अपने से भी खुद से क्वेश्चन आंसर लगाएं और लास्ट में मुझे कमेंट करके बताएं कि आपके इन ट्वेंटी क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन राइट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश स्टेट म्यूजियम की स्थापना कब हुई? ऑप्शन आपको दिए हैं 1974, 1975, 1985 या फिर 1977। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए 1974। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश का सबसे पुरातन विवरण किसने किया था? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन कई बार मैंने पूछा भी है अपने फेसबुक पेज पर। इसके आपको चार ऑप्शन दिए हैं, कालिदास, रामदास, टोलमी या फिर विशाखदत्त।
इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी टोलमी। टोलमी ने जो है भारत का हिमाचल प्रदेश का सबसे पुरातन विवरण किया था। नेक्स्ट है, औदुम्बर शासकों के सिक्कों पर कौन सी आकृति पाई गई? सबको पता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी टाइम जो है ये रिपीट क्वेश्चन होता है। ऑप्शन है कमल, मोर, शंख या फिर त्रिशूल। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी त्रिशूल। अगर आप हमसे फेसबुक पेज पर जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है नीचे दिया है, आप वहां पर जाकर जो है हमें फॉलो कर सकते हैं। जो भी नोटिफिकेशन आती हैं, अपडेट्स आती हैं, वो वो जो है वहाँ पर अपडेट करी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बीसवीं शताब्दी में कुलिंद राज्य के सिक्के किन स्थानों पर प्राप्त हुए? In which areas the coin of the state of Kulind were received in the twentieth century? चार ऑप्शन आपके पास हैं, कालका, नगरकोट, अंबाला व सहारनपुर या फिर नालागढ़। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी अंबाला व सहारनपुर। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, चकली सिक्कों का संबंध हिमाचल प्रदेश में किस जिले से है? Chakli coins are related to which district in Himachal Pradesh? आपको चार ऑप्शन दिए हैं, कांगड़ा, चंबा, हमीरपुर या फिर शिमला। काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी चंबा। चकली सिक्के जो हिमाचल प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट चंबा से रिलेटेड हैं, जो कि द, जो दसवीं शताब्दी थी उसमें जो है पाए गए थे। आगे ये क्वेश्चन लिए भी गया है शायद। नेक्स्ट देखते हैं, त्रिगर्त, औदुम्बर, कुलूत, कुलिंद जनपदों का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? ऑप्शन दिए हैं रामायण, ऋग्वेद, महाभारत या फिर भगवत गीता। हिमाचल प्रदेश से ये चार जनपद रिलेटेड थे और इनका जो अधिकतर वर्णन जो है महाभारत में मिलता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी। वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि जो भी फर्दर नोटिफिकेशन है वो आपको मिल सके। अगर डिटेल में आप टॉपिक देखना चाहते हैं तो ये सभी जो है हमारी जो प्लेलिस्ट है उसमें आपको मिल जाएंगे। तो नीचे उसका लिंक दिया है, आप वहाँ पे क्लिक करके उनको देख सकते हैं। नेक्स्ट है, पथियारा और कन्यारा के अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुए हिमाचल प्रदेश में? ऑप्शन दिए हैं कांगड़ा, मंडी, चंबा और शिमला। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए कांगड़ा। कांगड़ा से रिलेटेड है ये पथियारा और कन्यारा के अभिलेख। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में किस लिपि में अभिलेख नहीं मिले हैं? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ऑप्शन दिए हैं शारदा, नागरी, ब्राह्मी या फिर इंडो ग्रीक। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी, इंगो, इंडो ग्रीक। ये सभी क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में और डिटेल में टॉपिक भी मैंने ये कवर किए हैं। लगभग जो हिमाचल प्रदेश है उसके मैंने ट्वेल्व थर्टीन जो टॉपिक हैं वो डिटेल में कवर कर दिए हैं। उस सभी के लिंक जो मैंने पहले आपको पहले बताया कि नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। वीडियो को जरूर देखें, आपके जो भी डाउट हैं उसमें जरूर क्लियर होंगे क्योंकि काफ़ी डिटेल में टॉपिक कवर किए हैं। नेक्स्ट है, चकली तांबे के सिक्के जो हिमाचल प्रदेश में चंबा से प्राप्त हुए ये कौन सी शताब्दी में प्राप्त हुए? ये मैंने इसे आपको पहले भी बताया। ऑप्शन दिए हैं नौवीं, दसवीं, सातवीं या फिर ग्यारहवीं शताब्दी। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी, दसवीं शताब्दी। जो चकली तांबे के सिक्के हैं ये चंबा डिस्ट्रिक्ट से संबंधित हैं जो कि दसवीं शताब्दी में जो है प्राप्त हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सबसे पुराना सिक्का कुल्लू के राजा ब्यास को कौन सी शताब्दी में मिला? यहाँ से दो क्वेश्चन बन गए कि पहला सिक्का जो सबसे पहले कुल्लू के राजा ब्यास को मिला और ये कौन सी शताब्दी में मिला? ऑप्शन आपको दिए हैं पहली, दूसरी, तीसरी या फिर चौथी। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, पहली शताब्दी। सबसे पुराना सिक्का जो है कुल्लू के राजा को पहली शताब्दी में प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में मानव के आरंभिक पहचान योग्य अवशेष कौन से साल में मिले थे? अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऑप्शन दिए हैं 1950, 1952, 1955 या फिर 1954। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी 1955। 1955 में बीबी लाल और जीसी महापात्रा को कांगड़ा में जो है पत्थर के हथियार मिले थे जो कि मानव प्रयोग करते थे। इम्पोर्टेंट है, इन दोनों के नाम भी इम्पोर्टेंट है, बीबी लाल और जीसी महापात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the circle of Kullu according to Hiuen Tsang? 75 miles, 50 miles, 100 miles या फिर 30 माइल्स। ह्वेनसांग के अनुसार कुल्लू का घेरा कितना था? ऑप्शन आपको दिए हैं। इसका जो राइट आंसर वो option A 75 miles. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत और पाणिनि के अष्टाध्यायी में किस गणराज्य का उल्लेख है? दो ऑप्शन आपको दिए हैं, खस गणराज्य या फिर किरात गणराज्य।
ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं पहले भी। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, खस गणराज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजसूय यज्ञ से पहले त्रिगत, कुलूत और कुलिंद गणराज्य की यात्रा किसने की थी? Again important question, who had travelled to the republics of Trigarta, Kulut and Kulind before the Rajasuya Yagya? Option दिए हैं युधिष्ठिर, अर्जुन, भीम या फिर ऑल ऑफ these. इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी, अर्जुन। अर्जुन ने जो है इनकी यात्रा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, गुजरों का संबंध किससे जोड़ा जाता है? अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गुज्जर जो है अधिकतर हिमाचल प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट चंबा में देखने को मिलते हैं। पौराणिक काल में जो है इनका संबंध होनों से माना जाता था। तो मीन्स इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इजी क्वेश्चन है, पांडवों ने बारह वर्ष का वनवास किस क्षेत्र में बिताया था? ऑप्शन दिए हैं बिलासपुर, सिरमौर, महासू या फिर काजा। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी, महासू। पांडवों ने जो है बारह वर्ष का वनवास जो है महासू में बिताया था। महासू जो आगे चलकर जो है शिमला बना था। नेक्स्ट है, चंबा के भूरी सिंह म्यूजियम में टांकरी और शारदा लिपि में लिखे गए कितने अभिलेखों को रखा गया है? भूरी म्यूजियम जो है इंडिया हिमाचल का सबसे पहला म्यूजियम है, ये जो है नाइनटीन ज़ीरो एट में बना था। इसमें जो है टांकरी और शारदी शारदा लिपि से जो है थर्टी सिक्स अभिलेख रखे गए थे। तो ये रही आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और जिन्होंने जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।